बहुत सारी महिलाएं घंटों तक मुझे घूर घूर कर देखती रहें इसमें मेरा कोई उपकरम नहीं है वो घंटों तक मुझे घूर कर देखती रहीती और सोचती रहीती अपना वाला तो इससे धंका है आप सचो मैंने कितने परिवार एक साथ बचा रहे हैं तो अपना तो मामला विल्कुल अधूत है ये कितने को पहना हो गए ये ये भी भाई साब कमाल है कोरोना काल क्या अधूत भीता जहां जाओ नहीं सेनिटाइजर मैं मंदिर गया वहां भी सेनिटाइजर मैंने चंणराम उखनार और दो भूला भी या भी आरियो क्या मैंने कर तुम्हें कैसे बता वोले नहीं तुम्हारे यांबंद होगी ने लोग इसी से काम चला रहे है तो अपर उसी से भी काम चला लेते थे लेकिन मभवतलाल जी अपना नए चुन्णी लेकर क्या और अबतलाल जी, जै हो आपकी, जै हो, दन्यवाद, यह तो नहीं आसा लग रहा, किसी कभी समय का बच्चा हुआ हो, बड़ी आदिपी हैं, जी भाई साथ, चार लाइन सुनिएगा, आपको कितना आनंद ले रहे हैं, आप लोग के यादन हो, मोधी जी आए आठ नवंबर को, भाई और बेहनों, आज रात, बारा बज़े के बाद, हजार और पांसों के पुराने नोट, लीगल टेंडर नहीं रहेंगे, इतना सुनते ही पती बड़ा खुश है, उसे आज भी उमीद है, मोधी जी किस दिन रात को आठ बज़े आएंगे, मित्रों, आज रात, बारा ब लेंडर नहीं रहें, कितने खुश हो गया है, भोले भाले पुरुश, और भाई साब सामने से तो माला पहन के बैटें, इतना खुश मैंने आपको अब पहली बार देखा, लेकिन एक निवेदन करूँगा, ये मत भूला, वो मोधी जी है, हजार रुपे का लेके, दो हजा साब, मैं आपको विहार का रहने वाला हूं, विहार में आपको पता, सरकार जो है न, हर धाई साल में अलटती पलटती रहती है, हमारे नितीश बाबु जो हैं, वो पलटते रहते हैं, तो उनका एक ये मानसिक्ता हो गई है, मैंने उस मानसिक्ता पर चार लाइने लिगी, बहुत लोग प्रेम से सुनते हैं, आपको भी मज़ा आ जाएगा साब, ये पल्टू राम हम उनको कहते हैं, आप सब जानते ही हैं, इस पर सुनिएगा चार लेने, के उन्नीस थी तुम हमने चाहा बीस की तरह पर दिल में चुभने लग गई हो टीस की तरह वादा था साथ फेरे और तीन बच्चों का मंडप पे तुम पलट गाई नितीनी का मंडप पे तुम पलट गाई चीनी को जमा करके फिर इसे गन्ना बना दू मैं तो अद्मोती कव्यों पहला शेहर सुन्द मंट में तो अद्मोती कव्यों हम ठीक जाख हो यह कोण बेबकूप ऐखढआ ंव जाता तो महीं खड़ा हूं गया गया यह ठीनी को जमाकरिका फिर संस्कृत के थिहां पका ग iTunes So किया मा तु सोजा मैं जोती के पास जा रहा हूं चीनी को जमा करिके संस्कृत वाले गए तो हिंदी के आ गए बोले राहूल गांदी देश के प्रधान मंत्री बनेंगे इसमें कौन सा लंकार है मैंने कहा संभव लंकार है चीनी को मोधी जी गहे थे नासा वेग्जानिकों ने दो मिसाइले पकड़ा दी मोधी जी ने पूछा इन मिसाइलों का मैं क्या करूँगा वेग्जानिक बोले सर आपको तो आदित है फैक देना चीनी को जमा करिके हिंदी वाले भिरा गए बोले आमंतरन और निमंतरन में फर्क बताओ मैंने का जो निमंतरन नीम के पेड़ के निज़ से दिया जाता है उसे निमंतरन कहते है जो आम के पेड़ के निज़ से दिया जाता है उसे आमंतरन कहते है चीनी को जमा क हिंदी वाले गए ली बोले लड़की में बड़ी की मातर आएगी कि छोटी की मैंने कहा पहले लड़की दिखाओ लड़की बड़ी हुई तो बड़ी की छोटी हुई तो भी बड़ी की अपनके तो लड़की देखने से मतलब चीनी को जमा करें के फिर इसे चीनी को बाई साथ ये इस पे तो आपको मज़ा आ जाएगा हिंदी वाले ने फिर पूछ लिया बोले माल्यारपड किसे कहते हैं मैंने कहा जब सरकार हमारी सारी संपत्ती कठा करके माल्या को अरपित कर दे तो उसे माल्यारपड कहते है चीनी को जमा कारिक है फिर इस गणित वाले आ गए बोले मैंने तुम्हारे पिता जी को 2,000 रुपे 6 प्रतिट भी आज पर 10 दिन के लिए दे तो 10 दिन बात कितना लौट आएंगे मैंने कहा वो नहीं लौट आईए मैंने कहा जब लगातार दस्वीवार लभ हो जाए तो उसे दसमलभ कहते हैं गनित वाले ने फिर पूँच लिया मैंने कहा जो हमें छोड कर चली गई हमारी नजरों में उसकी कोई वैलू नहीं है चीनी को जमा करके बनवारी लाद जी आपको तो X की वैलू पता होगे आपको तो डेवल X की भी पता हो सकती है महिलाओं को सच मुझ प्रणाम करता हूँ आप लोगों ने सुना होगा कॉपी पेश्ट इस कॉपी पेश्ट का विश्कार हिंदुस्तान में हुआ और यहां की महिलाओं ने किया वो नीचे वाले होटों पर लिविष्टिक लगाती है उपर पपपपपपपपपपफपप करती है हो जाता है कॉपपी पेश मैं तो ट्रेन में आ रहा था बीच वाली बर्त पे सो रहा था उपर पे 30-40 नीचे पे 80-90 तो 30-40 ने 80-90 ने 80-90 से पूछा वाली बहन तेरी उमर क्या है 80-90 बोले ऑब 38-40 मैं तो बच्पन में पिता जी से कह दिया था पिता जी लब मैरीज करूँगा बोले बेटा लब मैरीजी कर लियो शकल दिखा के तो होगी अच्छा एक आप लोगों के लिए स्पेशल आगरा जब भी आता हूँ कुछ स्पेशल लाता हूँ एक आप लोगों के लिए स्पेशल मेरे घर के सामने एक लड़की रोज नागिन डांस करती थी एक दिन मैंने का कभी डस भी लो चीनी को जमा कर के पोशाक पुरा नील ये अभी नव हूँ मनाओ नफरत में भी मैं प्यार का कल रव हूँ मनाओ रोने के लिए और भी मैफिल है जहां में शंबू के साथ हास्य के उत्सब को मनाओ एक मात्र चंद आपको सुना कर और अपना स्थान लेता हूं इतने मंसे आप लोगों ने सुना एक बात आप लोगों से कहना चाहता हूं दोस्तों जब कभी भी एक दिनेश जी ने कहिए मैं वही भाई सब सुना करके खितम करूँगा लेकिन मैं एक चीज आपको बताओ आपने कभी देखा होगा जब कभी भी आपके खेत सबक किनारे आ जाये सबक पर आ जाये तो उसकी कीमत बढ़ जाती है आपकी दुकान सबक पर आ जाये तो उसकी कीमत बढ़ जाती है लेकिन जिस दिन आप खुद सबक पर आ जाते हैं आपकी कोई कीमत नहीं रहती है इसलिए अपनी कीमत को पहचानिए अमीरी आपकी जेब में बहुत अच्छी लगती है दिमाग में नहीं पकीरी आपके दिमाग में बहुत अच्छी लगती है जेब में नहीं इसलिए अपने आपको जोड़िये चार अंतिम लाइने पढ़कर आप लोगों से विदा चाहता ह और यह इसलिए कहना चाहता हूं क्योंकि आप लोगों ने एक हस से कभी को बुला कर इतना सम्मान दिया आज की तारीक में दोस्तों हसना दुनिया का सबसे कठिन काम हो गया है मैं आप यकीन मानिये दिनेश रगुबनिशी जी जी मुझे मिले थे मैं दिल्ली विश्विध्य जाले से उन दिनों में का चात्र था ऐसा नहीं है कि मुझे बहुत सारे नौकरियां नहीं कर सकता था लेकिन फिर भी मैंने लोगों को हसाना चुना जैसा कि राम सीरी वास्तव जी आपको कह रहे थे बिलकुल सच बात है दोस्तों मेरी सबसे पहली पुस्तक जो आई थी व अपने जखमों को भी आईना बनाया हमने अंजुम रहवर जी कहती है जी अपने जखमों को भी आईना बनाया हमने आपको हसता हुआ चेहरा दिखाने के लिए इतना आसान नहीं खुद का तमाशा करना कलेजा चाहिए लोगों को हसाने के तो बस बस इससे आगे मत बढ़न आपको क्या लगा मैं प्रवचन देने लग तो तीर कमान बूल गया बाबाजी यहाप भी कैसी बात करते हो कि मित्रमी ले हम चार एक बोला सुनियार यहाँ पर बहुत सारा यूथ बैठा हुआ है दोस्तो एक बार ना आप लोग हलका सा एक बार आप लोग मेरी तरफ देखिएगा मैं आपको बस यह बताना चाह रहा हूं आप अगर देखेंगे न तो आपको लगेगा कि बिल्कुल स सलते हुए इस तरह के वक्ति दिख जाएंगे बस मुझ में एक ही चीज खास है कि मुझे अपने आप पर विश्वास है इसलिए मेरे सामने जितने लोग है न मेरे कहने पर तालियां बजाते हो हसते हो गाते हो आपको अपने उपर विश्वास हो गया तो सारी दुनिया जाएएए अपने विश्यास पर जाएए अपने होसले पर जाएए मित्र मेले हम एक बोला सुनी आर जोषि के बेना तो मैंने कहा प्यार जोश होसला सही है पर आंधियां गमों की जब तेजी चलेने लगे तो दोस्तों के बीच में ठहा के मारे हसना रास्ते सफल तके बंद जब होने लगे मंजिलों को देख देख लगा तारे हसना अपने पराए जब रूठ जाए तुझसे तो खुद से लिपट कर बार बार हसना बात मेरी एक गाट बांध रख ले तू प्यारे सैकडों दुखों की दवा एक बार हसना बात मेरी एक गाट बांध रख ले तू प्यारे कहां चल दिये बाबा यह जानी की उमर तो नहीं है नहीं आपकी क्या चिंदा करना एक चार लाइन अंतिम सुनाता हूं और इसलिए क्योंकि आप लोग कविता के मरमग्य लोग हैं यह लाइन में बहुत कम बहुत कम जगे सुनाता हूं और इन चार लाइनों के साथ अपना मै स्थान लूँगा हम यह सुन रहा है दिनेश जी पिछले कई सालों से विकास हो रहा है सरकार किसी की भी हो विकास हो रहा है आपको लगे कि यह कभी ने बनवारी लाल जी एक कभी ने एक बहतरी लाइन पढ़ दियो, मफतलाल जी कभी ने एक लाइन कहें दी हो, आप तमाम लोग तिवारी जी बाकी लोगों के नाम से परचित नहीं हूँ, लेकिन सभी लोग एक कभी ने एक बात कह दी हो, तो आप लोग की विदाई की चाइटालिया कांतों, जिशान पहली बार सुना र कुर्सी का कमाल राजनीती के दा लाल डाल रोशनी पे जाल मोटा माल चरते रहे चूठे मुठे वाईदों की मीठी मीठी गोलियों से जनता के धनस तीजोरी भरते रहे एक और इन के गोदामों में अनाज भर दूजी और भूखे प्यासे लोग मरते रहे खुद के विकास को ही देश का विकास मान नेतागण अपना विकास कर ते रहे खुद के विकास को ही देश का विकास मान अभार धन्यवाद